मीडिया में भी और पूरे देश में चुनाव का माहूल है मगर कुछ विशय ऐसे होते हैं जो राजनीती के ऊपर और चुनाव से बढ़कर होते हैं वो विशय होते हैं जीवन के, वो विशय होते हैं राश्टर के, वो विशय होते हैं देश के एक ऐसे ही बहुत महत्वपून विशय को लेकर आज यह प्रेसवारता रखा गया है यह देश के हित का विशय है और यह विशय कोरोना के वैक्सिनेशन को लेकर है और उस वैक्सिनेशन ड्राइफ को लेकर जिस प्रकार की एक अवांचित राजनीती हो रही है उस राजनीती क को लेकर हैं बंदुगन आज अकबारों में और टेलिवीजन चैनल के माध्यम से आप सभी ने देखा होगा कि जो ऑपोजिशन स्टेट्स हैं ऑपोजिशन रूल स्टेट्स हैं जिन में मुख्यतह पंजाब च्छतिसगड और केरल का भी नाम आता है इन तीन राज्यों ने कह है कि वो को वैक्सीन जो हिंदुस्तान का अपना मैनुफैक्चर वैक्सीन है जो स्वदेशी वैक्सीन है उसका टीका करन अपने राज्यों में वो नहीं करेंगे उसका इस्तेमाल वो नहीं करेंगे इस थ्री ओपोजिशन रूल स्टेट्स च्छतिसगड पंजाब और केरल यहां इसके बाद भी कि कल ही आपने देखा कि किस प्रकार ICMR और जो निर्माता को वैक्सीन के हैं, जो मैनुफैक्टरर्स हैं को वैक्सीन के, उन्होंने मिल करके एक प्रेस कॉन्फरेंस करके डाटा रिलीज किया, इफिकेसी डाटा आफ्टर फेस त्री ट्रायल अफ को वैक्सीन और इस एफिकेसी डाटा के अंतरगत जो मैनुफैक्टरर ने और ICMR ने कहा कि 81 प्रतीशत का एफिकेसी, 81 परसंटेज एफिकेसी को वैक्सीन का है, यह सब कुछ सामने आने के पश्चात, जिस प्रकार की पक्षी डल कर रहे हैं, यह बिलकुल अवान्ची थे, इस अननेसेसरी पॉलिटिक्स, जिस अनने के पूरे विशह को भटकाने की मुद्रा में कहते थे, अगर इसके एफिकेसी सही है, अगर को वैक्सीन इंडिजिनस है, और देश को इस पर भरोसा है, तो प्रधान मंत्री जी पहले वैक्सीन लगा ले, let the Prime Minister approve by getting himself vaccinated first, then we will also have faith that this vaccine is efficacious, आप सभी ने देखा कि जब उनका टर्न आया, किस प्रकार से, खुद एमस जाकर के, लाइन में खड़े होने के पश्चात, सारे नियमों को मानते हुए, देश के प्रधान सेवक, आधर ने जी ने स्वदेशी टीका अर्थात को वैक्सीन को लगवाया, the Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, followed all the due process of vaccination, and the vaccine which he chose was को वैक्सीन, यही opposition party सवाल पूच रही थी, कि आप लगा लीजी, प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री जी ने को वैक्सीन लगाया, देश के प्रथम नागरिक, the first citizen of this country, President of India, also got vaccinated by Covaxin, प्रथम नागरिक, राष्ट्रपती महोदे, महामहीम राष्ट्रपती ने भी Covaxin का इस्तेमाल किया, ठीक उसी प्रकार, भारत के उपर राष्ट्रपती, Vice President of India, Shriman Venkaya Naiduji ने भी, और अन्य मंत्रियों ने, Covaxin का इस्तेमाल किया, इससे बड़ ने, Covaxin का इस्तेमाल किया, फिर भी इस प्रकार की राजनीती, कहीं न कहीं, यह संसय पैदा करता है, बंदुगण किसी भी राजनेता का, किसी भी राजनेतिक पार्टी का, किसी भी एक समझदार ओपोजिशन पार्टी का करतव यह होता है, कि ऐसे वक्त में, जब वैक्सिनेशन ड्राइब जैसा एक अईतिहासिक काम चल रहा हो, देश में संसय का वातावरन, कन्फूजन का वातावरन कभी पैदा नहीं होने थे, हमेशा एक जूत होकर सबको खड़ा होना चाहिए, and the message that should be read loud and clear across this country is, we all stand together, together we can and together we will defeat Corona, but astonishingly and shockingly you have seen, right from the very beginning, the day one India fought against Corona, from there till today, all that the opposition party, particularly the Congress party, has contributed towards fight against Corona, is quote unquote politics and confusion, केवल और केवल राजनीती और confusion फैलाया है, Congress Party ये बहुत ही अपने आप में दुखद विशय है, और तो और तीन राज्यों का तो नाम मैंने लिया, पंजाब, च्छतिसगर और केरल, दो और राज्ये हैं, आज में अकबार में पढ़ रहा था, West Bengal और जारकंड जिन्होंने कोवैक्सीन को लेकर, अकबार ने लिखा है कि they have expressed their doubts, उन्होंने संदेह वेक्त किया है कि कोवैक्सीन सही काम नहीं करेगा, और दुखद विशय है कि जो अकबार में आज statement चपा है, they expressed that people should not be used as guinea pigs, बंगाल और जारकंड से, जब ये कहा जाता है कि आप लोगों को guinea pig की तरह इस्तेमाल मत करिये, तो ये अपने आप में बहुत ही शर्मनाख statement है, आप जानते हैं, ICMR ने भी कल बताया है, manufacturer ने भी कल बताया है, कि सारे due process को follow करने के पश्चात, 28,000 से अधिक volunteers के उपर test करने के पश्चात, पूरे विश्व में जिस प्रकार का efficacy report को vaccine दिखाती है, ये हम सब के लिए गर्व का विशय है, कि हमारे देश का एक स्वदेशी vaccine आज पूरे विश्व में अपना नाम कर रही है, मैं opposition party से पूछना चाहता, कि आपको अपने ही देश के वैज्ञानिकों पर, अपने ही देश के चिकिच्चकों पर, और अपने देश के प्रधानमंत्री उप्राष्टरपती पर भरुसा नहीं है क्या, आप किस पर भरुसा करते हैं, मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं, कि 40 ऐसे देश हैं विश्व में, जिन्होंने को वैक्सीन का order प्लेस किया है, कई देशों को ये order मिल भी चुका है, 40 ऐसे देश, वो हिं इंदुस्तान के इंदीजिनसली मैनुफैक्चरड वैक्सीन की इच्छा रखते हैं, विश्व को वैक्सीन के आगे नमन कर रहा है, विश्व को वैक्सीन मांग रहा है, और भारत उन्हें को वैक्सीन भेज भी रहा है, किन्तु भारत में ही कुछ ऐसे लोग हैं, जो अपन निहित राजनेतिक स्वार्थ के कारण वैक्सीन जैसे एक महत्तुपूर्ण विशय पर राजनीती करके इस पूरे विशय को गौण कर रहे हैं यह बहुत दुखत विशय बंदू और इसी विशय को आज हम देश के सामने रखना चाहते थे कि बहुत बड़े जंग को जब जी दिखाया दिया और इस देश ने फॉलो किया नतीजा है कि आज भारत कोविट से लड़ने में सफल रहा है और जब इतना बड़ा युद्ध होता है वन यू फाइट वार ऑफ सच अहूज स्केल दन वन ओफ तो मोस्त इंपॉर्टंट इंग्रेडियंट्स इस फेट एक बह ज्यानिकों पे अपने देश के चिकिचसकों पे अपने देश के नित्रुत्तों पे अपने स्वदेश पे भरोसा रखिए यह आत्म निर्भर भारत है आज भारत पूरे विश्व को रहा दिखा रहा है पूरा विश्व आज भारत की सराहना कर रहा है ऐसे में कॉंग्रेस पाटी जिस प्रकार की राजनीती कर रही है यह अवांचित है हम इसके निंदा करते हैं